हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आपको ये अंदाज़ा नहीं है कि रिटायर होने पर आपके खर्च के लिए आपको कितनी अमाउंट चाहिए तो इसकी कैलकुलेशन करें। आमतौर पर फाइनेंशियल प्लानर इन्वेस्टमेंट सलाह में कमाई शुरू होने के साथ ही रिटायरमेंट प्लानिंग की बात कहते हैं। बहुत से लोग हालांकि इसे अनसुना कर देते हैं। बिरला सनलाइफ द्वारा हाल ही में किए गए एक सर्वे में सिर्फ छियालीस परसेंट लोगों ने माना कि रिटायरमेंट प्लानिंग को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाना चाहिए। बहुत से लोगों की नींद हालांकि तब खुलती है जब वे 50 की एज के पास पहुंचते हैं। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे आप किसी मैराथन में भाग ले रहे हो और लास्ट माइल में आप विनर बनने के लिए सीरियस हो जाए। अगर आपने इस टाइम बहुत मेहनत कर भी ली तब भी बहुत मुश्किल है कि आप इस रेस को जीत पाए। रिटायरमेंट प्लानिंग और मैराथन में काफ़ी सिमिलरिटी है, इसीलिए जो इन्वेस्टर सही टाइम पर सही कदम उठा ले तो रेस में उसका विनर होना पक्का हो जाता है। इस रेस में उन लोगों को भी जीत मिल सकती है जो शुरुआत में तो पिछड़ गए हैं पर सही टाइम पर सही इन्वेस्टमेंट करते हैं। पॉइंट नंबर वन, जरूरत की कैलकुलेशन करें। अगर आपको ये अंदाजा नहीं है कि रिटायर होने पर आपके खर्च के लिए आपको कितनी अमाउंट चाहिए तो इसकी कैलकुलेशन करें। इसमें आपको मौजूदा खर्च और भावी जरूरतों का हिसाब लगाना है, साथ में इन्वेस्टमेंट संपत्ति का हिसाब लगाए और ये कैलकुलेशन करें कि आपका फंड कब तक चलेगा। अपने हिसाब में इन्फ्लेशन को भी शामिल करें। अगर इस टाइम आपका महीने का खर्च फिफ्टी थाउजेंड रुपये है, इसमें छह परसेंट महंगाई के हिसाब से छह साल बाद आपको सेवेंटी थाउजेंड रुपये की जरूरत पड़ेगी। दस साल बाद इसी महंगाई की रेट से नब्बे हजार रुपये की जरूरत पड़ेगी। मतलब कि लगभग बीस साल बाद दस हजार रुपये महीने की इनकम के लिए आपको उन्नीस लाख रुपए के फंड की जरूरत पड़ेगी। ये इनकम हर साल छह परसेंट के रेट से इंक्रीज होती रहेगी। इस कैलकुलेशन में फंड का रिटर्न लगभग आठ परसेंट और महंगाई का रेट छह परसेंट माना गया है। पॉइंट नंबर टू, सेविंग को दे स्पीड। अगर सेविंग और कुल फंड में कमी आती दिख रही हो तो इन्वेस्टमेंट की स्पीड बढ़ाए या फिर आप इन्वेस्टमेंट के उन ऑप्शन को अपनाए जो ज्यादा रिटर्न देते हो। रिटायरमेंट के करीब पहुंच चुके लोगों को हालांकि ज्यादा रिटर्न कमाने पर नहीं बल्कि ज्यादा सेविंग पर ध्यान देना चाहिए। Willis Towers Watson retirement business के हेड रह चुके कुलीन पटेल ने कहा है, अगर रिटायरमेंट में सिर्फ तीन चार साल बाकी है तो आप जोखिम लेने से बचे। कई एक्सपर्ट्स ने भी कहा है, अगर रिटायरमेंट में सिर्फ तीन चार साल बाकी है तो आप जोखिम लेने से बचे। इस टाइम आपका फोकस कमाने पर नहीं बल्कि नुकसान से बचने पर होना चाहिए। दूसरे एक्सपर्ट्स भी इस बात से सहमत है। कई एक्सपर्ट्स ने कहा है कि इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न हालांकि बड़ा मुद्दा है, सेविंग वाले फंड में कमी आने का जोखिम इस स्टेज पर नहीं लिया जा सकता। दूसरे एक्सपर्ट ने कहा है, अड़तालीस से साठ ईयर के आसपास के लोगों को अपनी इनकम का पैंतीस से चालीस परसेंट सेव करना चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री, बहुत कंजर्वेटिव ना बने।
इस टाइम इन्वेस्टमेंट पर थोड़े रूढ़िवादी नजरिए की जरूरत है। अब आपको अपने पोर्टफोलियो से स्टॉक जैसे जोखिम वाले विकल्प घटाने चाहिए, क्योंकि इस टाइम पर नया प्रयोग करना खतरनाक साबित हो सकता है। इस टाइम पर डेप्ट और इक्विटी में बराबर इन्वेस्टमेंट करके बेहतर रिटर्न पाने की कोशिश की जा सकती है। इस टाइम अगर इन्वेस्टमेंट का टाइम लॉन्ग है तो बहुत कंजर्वेटिव नजरिया आपको नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि जब मार्केट शॉर्ट टर्म के लिए गिरता है तो अपने पोर्टफोलियो में काफी परसेंटेज नुकसान होता है और शेयर मार्केट में तो अक्सर उतार चढ़ाव बने रहते हैं। Point number four, health insurance खरीदे। इलाज के बढ़ते खर्च को देखते हुए मेडिकल इंश्योरेंस आपके लिए हेल्पफुल साबित हो सकता है। अगर आप किसी ग्रुप हेल्थ इंश्योरेंस प्लान में शामिल है तब भी अलग से हेल्थ कवर ले, बाद में आपको हेल्थ कवर खरीदना मुश्किल होगा। उम्र बढ़ने के साथ विकल्प और सम एश्योर्ड की अमाउंट कम होती है। इसके साथ ही ज्यादा एज में हेल्थ इंश्योरेंस लेने पर कई शर्त भी लग जाती है। पॉइंट नंबर फाइव, नए लोन लेने से बचे। रिटायरमेंट से ठीक पहले अपने ऊपर मंथली ईएमआई का बोझ न डालें। इस टाइम मंथली ईएमआई आपके ऊपर बिना मतलब का बोझ बढ़ाएगा। इससे आपका रिटायरमेंट फंड घटेगा और उसमें आपका योगदान कम हो जाएगा। सबसे बुरी बात यह है कि आप दूसरे खर्च के लिए रिटायरमेंट के फंड का इस्तेमाल करें। अपने काम से छुट्टी लेने के पहले सभी लोन चुकाने की कोशिश करें। किसी भी हालत में रिटायरमेंट फंड से छेड़छाड़ ना करें। इस स्टेज पर ऐसा करना आपको आर्थिक तौर पर परेशानी में डाल सकता है। Point number six, real estate से रहे दूर। रियल एस्टेट खरीदने के लिए लोन लेने से इस टाइम बचे। रिटायरमेंट के सेविंग को रियल एस्टेट में डालना या फिर इस टाइम लोन लेकर संपत्ति खरीदना बहुत बुरा आइडिया है। प्रॉपर्टी की कीमतों में वृद्धि का साइकिल कमजोरी के दौर में जा सकता है और ये कम भी हो सकता है। और ये भी माना जाता है कि आवासीय अचल संपत्ति में टाइम के साथ करेक्शन का सामना करना पड़ सकता है और इसीलिए रिटायरमेंट के करीब पहुंच चुके लोगों को अपने इन्वेस्टमेंट से बाहर निकलने और इक्विटी और डेप्ट इन्वेस्टमेंट के एक प्रॉपर पोर्टफोलियो बनाने की सिफारिश की जाती है। Point number seven, tax saving वाले इंस्ट्रूमेंट में करें इन्वेस्टमेंट। टैक्स सेविंग ऑप्शन को चुनकर आप अपनी टैक्स देनदारी को कम कर सकते हैं। फिक्स डिपॉजिट बहुत टैक्स सेविंग इन्वेस्टमेंट नहीं है। अगर आप 10 लाख रुपए से ज्यादा की एनुअल टैक्स की देनदारी वाले ब्रैकेट में है तो कमाए हुए इंटरेस्ट पर 20% टैक्स पे करना होगा। ये हर साल पे करना होगा, जिससे आपका प्रभावी रिटर्न बहुत कम हो जाता है। पॉइंट नंबर एट, बेकार इन्वेस्टमेंट से पाए छुटकारा। हम सभी लोगों का कम यील्ड वाले और बेकार की बीमा पॉलिसी में इन्वेस्टमेंट जरूर होता है। ये कम आर्थिक साक्षरता और किसी उत्पाद को सबसे बेहतर समझने की गलतियों का परिणाम होता है। कुछ सालों पहले बाजार में बहुत ऑप्शंस अवेलेबल नहीं थे।
अगर आपका भी इस तरह का इन्वेस्टमेंट है तो इसे जल्दी छोड़ देना चाहिए। लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी को शुरुआत में सरेंडर करना समझदारी है, हालांकि बाद में या आखिरी स्टेज में इसे सरेंडर करने का बहुत फायदा नहीं है। तो दोस्तों, इस तरह से 50 की उम्र में आप रिटायरमेंट प्लानिंग कर सकते हैं और जल्दी से फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल कर सकते हैं और आरामदायक लाइफ जी सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना।